Genius Kids Cultivating Love for Learning अध्याए बारा, ताज महल, जानकारी विशेश, एतिहासिक इमारते हमारी धरोहर हैं हमें इनकी स्वच्छता और सुरक्षा बनाए रखनी चाहिए कभी किसी इमारत की दीवार पर लिखना या उसे तोड़ना अनुचित कार्य है विश्व के महान आश्चर्यों में एक महान आश्चर्य हमारे देश के प्रसिद्ध नगर आगरा में स्थित है जिसका नाम ताज महल है इसलिए आगरा को ताज नगरी भी कहते हैं सोनी और मोनो अपने चाचा जी के साथ आग्रा जा रही है उनकी रेलगाडी ताज एक्स्प्रेस लगभग 10 बजे आग्रा के केन स्टेशन पर पहुँचेगी वे वहाँ ताज महल देखने जा रही है ताज महल की गिंती दुनिया के महान आश्चरियों में की जाती है आग्रा दिल्ली से लगभग 200 किलोमीटर दूर है रेलगाडी में बैठे बैठे सोनी ने चाचा जी से पूछा चाचा जी ताज महल किसने बनवाया था चाचा जी ने उसे बताया ताज महल मुगल बादशा शाह जहा ने बनवाया था चाचा जी शाह जहा ने इसे क्यों बनवाया था मोनु ने पूछा चाचा जी ने बताया शाह जहा ने अपनी बेगम मुम्तास की याद में इसे बनवाया था वे मुम्तास को बहुत प्यार करते थे लेकिन इसे बनवाने की क्या आवशक्ता थी सोनी ने पूछा चाचा जी ने बताया एक बार मुम्तास बहुत बीमार हो गई थी उसने मरने से पहले अपने पती शाजहा से कहा कि मेरे मरने पर आपने ऐसा मकबरा बनवाए जिसके समान संसार में कोई और दूसरा ना हो मुम्तास की इसी इच्छा को पूरा करने के लिए शाजहा ने ताजमहल बनवाया था बातों बातों में समय का पता ही नहीं चला और गाली आगरा के कें स्टेशन पर जा पहुँची वे स्टेशन से बाहर निकले और ताजमहल जाने के लिए टैक्सी में पैने गे बच्चों को दूर से ही ताजमहल का गुम्बत दिखाई दिया तो वे खुशी से चला उथे देखो वह रहा ताजमहल टैक्सी से उतर कर बच्चे जब ताजमहल के द्वार पर पहुँचे दो चकित रहे अब वे जल्दी से जल्दी अंदर पहुँचना चाते थे ताजमहल एक विशाल चबूत्रे पर बना हुआ है इसके चारों कोरों पर चार मिनारे हैं इसके सामने एक छोटी सी नहर है जिसमें फवारे चल रही है नहर के दोनों और हरे मरे उध्यानों में विबून प्रकार के विक्ष लगे हुए है ताजमहल के एक और अजायब घर भी स्थित है ताजमहल सफेद संद्वर्मर से बनाया गया है इसकी दीवारों पर बहुत ही सुन्दर नकाशी की गई है चाचा जी बच्चों को ताजमहल के अंदर ले गए वहाँ पास पास दो कबरे बनी हुई थी गाइड में उन्हें बताया ये शाजहा और मुम्तास की नकली कबरे हैं असली कबरे इनके नीचे हैं वहाँ अंधेरा है इसलिए उन्हें लालतेन या मुम्बती की रोश्णी में ही देखा जा सकता है गाइड में उन्हें यह भी बताया कि नीचे की कबरों पर जाने के लिए सरकार ने अप्रतिबंद लगा दिया है गाइड में बताया ताज महल का संग्मर्मर मकराने की खानों से मंगवाया गया था इसे बनाने में पूरे 22 वर्ष लगे थे इसे लगभग 20,000 मजदूरों ने दिनरात काम करके बनाया था यमुना नदी के किनारे पर आज से 300 वर्ष पहले बना यह ताज महल आज भी ऐसा लगता है मानो कल ही बना हो सोनी और मोनू ताज महल को देख कर और उसके बारे में जानकर बहुत खुश थे शब्दान्थ बेगम का अर्थ है रानी आवशक्ता का अर्थ है जरूरत संसार का अर्थ है दुनिया इच्छा का अर्थ है चाहत चकित का अर्थ है हैरान विशाल का अर्थ है बहुत बड़ा उध्यान का अर्थ है बाग अजायब घर का अर्थ है संद्रहाले नकाशी का अर्थ है दीवारों तथा लकडी आधी पर खोद कर बनाए गए बेलबूटे प्रतिबंद का अर्थ है रोक